यूल नभीन देटोप चैनल MGU की तरफ से एक notification आया हुआ है आपके exams को लेकर अभी जो exams होंगे वो होंगे DTE के PZ courses के तो जो PZ courses है DTE उनकी admit card आचुके हैं अगर किसी को admit card अभी तक नहीं पता है तो admit card आप download कर लेना ठीक है तो एक notification कर्दाइशन आया हुआ है यूनिवर्सिटी की तरफ से वह यह है कि जो आपके लिस्ट है जिसको online इक्जाम देना है उनकी जो लिस्ट है वह revised हो चुकी है एक लिस्ट आयी थी जिसमें बताया गया था कि आपके exams online होंगे या offline होंगे जब students ने अपने admit card निकाले तो उनके roll number पर examination center लिखा हुआ आ रहा था जिन्होंने online exams के लिए apply किया हुआ था कि हम तो online exams देना चाहते हैं जिन students ने online के लिए apply किया हुआ था कि PZK जितने भी students है जो online exams देना चाहते हैं लेकिन जो अभी admit card आये हैं कल ही admit card आये हुए है PZK DDE के तो उनके examination center change हो चुके थे offline उनको दे दिया गया था कि आपको offline ये center आपका ये college है यहाँ पर आपको exam देने हैं लेकिन यहाँ पर क्या change किया गया है एक list निकाले गई है university की तरफ से जिन होने online apply किया हुआ था वहाँ पर आपके exams होने है ये list जब आप download करोगे जब आप इसको download करोगे तब आपका rule number आपका registration number और आपके student IT वहाँ पर given होगी जिसने भी online apply किया हुआ है admit card पर कुछ भी हो आपका examination center कुछ भी लिखा हुआ हो कोई माइने नि रखता अभी जो list आई हुई है उसमें clear हो गया है कि आपका exams online होगा ठीक है ये तो है fresh students के लिए ये list है ये fresh के लिए है और ये list है reappear students के लिए जो DDE PZ के courses है जो अभी exams होने वाले है जो distance students है PZ courses DDE के लिए तो यहाँ पर आपके student number जो student ID बोलते हैं यह है आपके registration number यह roll number है student name, father name, course आपका exam online होगा online की ही list है तो online लिखा होगा यह आपके mobile number है यह है आपके email ID अब यहाँ पर आप check कैसे करोगे क्योंकि 101 या 110 page है शायद इसके तो बहुत सारे PZ हो जाएंगे आप check कैसे करोगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है ना तो student ID आपको देखना है ना registration number आपको देखना है आपको देखना है अपना examination roll number जो आपने admit card डाउनलोड किये हुए होगे वहाँ पर आप अपना roll number देख लेना उससे आप check कर लेना क्योंकि student ID और registration number आगे पीछे हुए है लेकिन यह जो examination जो roll number है आपका वो बिल्कुल series में है जब आप इसको check करोगे तो series में आप अपने roll number को आसानी से check कर पाऊगे और आप यह देख पाऊगे कि हमारा online exams हो रहा है या पिर नहीं तो आप इसके coding देख लेना देख भी सकते हो दिखा देते हूँ जो आपके roll number है बिल्कुल series में है यह देखे लेकिन जो आपके registration number है वो आगे पीछे हो सकता है ना मिले लेकिन roll number से आप आसानी से download sorry आसानी से check कर सकते हो ठीक है तो यही notification देनी थी आपको कि आपके जो admit card है वहाँ पर आपके offline exams के लिए center दिया हुआ है कि आपका इस college में है exams आपका इस college में है तबको डरने की कोई बात नहीं है वो misprint हो गया होगा या फिर college की university के गलती कह सकते हो कुछ भी कह सकते हो आप तो university ने उसको सुधारने के लिए ये list निकाल दी है आप यहां से check कर सकते हो कि आपका exam online है या offline है ठीक है ओके thank you